हेलो एवरीवन, उम्मीद है आप सब लोग अच्छे होंगे। I am Kritika Sharma and welcome to our channel. Students, जैसे कि आपको पता है लेटेस्ट अभी HP TET Medical वालों का एग्जाम हुआ है, अ, 2022 दिसंबर में। तो अभी मैं उसकी फुल डिटेल लेके आई हूँ, क्योंकि जो एकदम आंसर की बनी थी उसमें एक दो क्वेश्चन गलत भी थे। तो यहाँ पे गलत थे, क्या था क्या नहीं था, सारे डाउट्स को क्लियर करके आपको यहाँ पे चीजें प्रोवाइड होंगी ताकि आप देख सकें कि एग्जैक्ट आंसर क्या है विद एक्सप्लेनेशन। बाकी अगर, अगर कोई और स्टूडेंट देख रहे हैं इस पेपर को तो उन्हें भी बता दूँगी, प्रीवियस ईयर पेपर हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं जब भी हम किसी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी करते हैं। और देखिए हम यहाँ पे जैसे कि 60 नम-, मतलब क्वेश्चंस आते हैं, तो 60 क्वेश्चन की डिटेल कर रहे हैं तो डिटेल भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है, क्योंकि आप एक क्वेश्चन कर रहे हो तो अगर आप 4 क्वेश्चन को कवर कर रहे हो, 5 क्वेश्चन कवर हो रहे हैं, तो यानी आप देख सकते हो कितने क्वेश्चन कवर होंगे। 14 से 15 बार अब तक पेपर हो चुका है, तो 15 बार को जोड़ लो 60 से, तो कितने ज़्यादा क्वेश्चन कवर अप हो जाएँगे अगर आप प्रीवियस ईयर पेपर को अच्छे से देखते हो। अब बायो की वीडियो थोड़ी बड़ी बन जाती है क्योंकि यहाँ पे हम विद पिक्चर विद सब कुछ एक्सप्लेन करते हैं ताकि आपके लिए इजी हो जाए, समझना आसान हो जाए, आपको अंडरस्टैंड हो जाए चीज़ें। सो let's start करते हैं। किसी का किसी वजह से अभी टेस्ट नहीं हुआ है, किसी को कोचिंग की ज़रूरत है, किसी को गाइडेंस की ज़रूरत है, तो आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं नीचे दिए गए नंबर पर। और लास्ट वीक ऑफ ए दिसंबर हम कमीशन का बैच स्टार्ट करेंगे, जिसके लिए डेमो लेक्चर ऑलरेडी आपको प्रोवाइड होगा और फिर हम उसकी कमीशन की क्लासेस, अ, स्टार्ट कर देंगे। क्योंकि कमीशन के लिए अगर अपने अच्छे से तैयारी करनी है ना तो 6-7 महीने तो चाहिए ही, और उसके बाद थोड़ा रिवीजन के लिए भी चाहिए। सो, अ, ये देखा प्रिडिक्ट किया गया है कि अभी एग्जाम आने वाला है, जल्दी ही एग्जाम होगा, तो 2023 में एग्जाम होना ही है, तो प्रिपरेशन हम जल्दी ही स्टार्ट कर देंगे ताकि आप चीज़ों को समझ सको एंड तक। फिर अभी बात करेंगे HP TET Medical का कोर्स तो चलेगा ही, तो कमीशन का भी चलेगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की क्लास। पहले तो तो देखिए बात करते हैं HP TET Medical के क्वेश्चन पेपर की, बायोलॉजी सेक्शन दिसंबर 2022 की। तो अभी हम डिटेल में करेंगे, जो डाउट होगा वो कमेंट सेक्शन में भी आप बता सकते हैं। हम पिक्चर के साथ यहाँ चीजें करते हैं ताकि आपको समझने में बहुत आसानी रहे। तो फर्स्ट क्वेश्चन इज, देखो क्वेश्चन आगे पीछे हो सकते हैं, सीरीज अलग-अलग होती है, बट क्वेश्चन सेम ही होते हैं। चलिए बात करते हैं, in developing embryo RBC are formed in. RBC कहाँ बनती है? तो जब बच्चा अभी ग्रो कर रहा होता है तो आरबीसी बनती है लीवर।
राइट। स्प्लीन को हम ग्रेवयार्ड ऑफ आरबीसी बोलते हैं। लिम्फ नोड, देखो हमारी बॉडी में एक सर्कुलेटरी सिस्टम है, हार्ट वगैरह जो भी कंट्रोल करता है, उसके अलावा एक लिम्फेटिक सिस्टम भी काम करता है जो कि ब्लड वेस्कुलर सिस्टम कंट्रोल नहीं कर पाता, उसके बैकअप के लिए ये बैठा होता है ताकि चीजें कंट्रोल हो सके। तो फिर बात करें बोन मैरो की। बोन मैरो में जब एडल्ट में जब बेबी ग्रोथ हो चुका है तो उसमें ब्लड बनता है, ठीक है। तो ये सारे पॉइंट को याद रखना आप। देखिए अगर, अगर मैं आप प्रेफरेंस दूं, अगर आप सोचो कि देखो किसी के अभी जिन्होंने पेपर दिया होगा उनके रहे होंगे दो चार नंबर से, तो वो ये सोचिए कि दो चार नंबर कवर अप हो जाएंगे, वो कमीशन लेवल की तैयारी की सोचिए कि कमीशन लेवल की तैयारी करेंगे तो टैट की ऑलरेडी आपकी तैयारी हो जाएगी। तो सोचिए कि मुझे कमीशन लेवल की तैयारी करनी है और उसी तरीके से पढ़िए, क्योंकि अब देखिए जो टैट दे रहा है वो कमीशन तो देगा ही, तो इसलिए आप उसी लेवल को लेके चलिए और पूरा लगा दीजिए जब तक आपके पास अभी टाइम है, पूरा हर चीज एफर्ट लगाइए। So next question is the element associated with muscle contraction. तो मसल के लिए जो इंपॉर्टेंट है वो है magnesium and calcium. So magnesium and calcium, अ, आते हैं हमारे मसल कॉन्ट्रैक्शन के लिए। तो मसल कॉन्ट्रैक्शन की, मसल में कौन सी प्रोटीन होती है वो आप कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। एंड स्मॉलेस्ट यूनिट मसल का आता है सार्कोमर, राइट। और मसल तो पता ही है, अब ये बताने की जरूरत तो है नहीं है कि कहाँ पे होती है। Next question is there are pair of, कितनी पेयर्स ऑफ क्रेनियल नर्व होती हैं जो ब्रेन में अराइज होती हैं। तो अगर पेयर पूछा है, सिंगल भी पूछा जाता है कई बारी और पेयर में भी पूछा जाता है। तो जो, जो होती है ट्वेल्व पेयर्स होती हैं, जैसे कि ऑल फैक्ट्री है, स्मेल के लिए होती है, तो ये टू नंबर में होती है। अकुमुलेटर आई के लिए two number, trigeminal face sensation, facial, ये सारी दो दो होती हैं। अब मैं इनको रिपीट नहीं करूंगी क्योंकि अगर करने लगी तो इसी में हो जाएगा। बाकी देखिए बायो तो ऐसी है, पिक्चर देखोगे चीजें समझ आएंगी। अगर आपको कोई डाउट हो रहा है कि ये क्वेश्चन कैसे है वैसे है, तो आप पिक्चर देख लो, आपको चीजें समझ आएंगी, राइट। तो ट्वेल्व पेयर आती हैं, तो ऑप्शन हमारा यहाँ पे बी करेक्ट हो जाता है, यानी टोटल ट्वेंटी फोर है। तो नर्व दो टाइप्स की हैं, एक क्रेनियल है, एक स्पाइनल है। तो स्पाइनल टोटल थर्टी वन पेयर्स होती हैं। पेयर का वर्ड याद रखना, हमेशा याद रखना आप चीजों को। फीमेल विद टर्नर सिंड्रोम, देखो टर्नर सिंड्रोम में क्या होता है कि जो सेक्सुअल क्रोमोसोम होता है उसमें डिसेबिलिटी आ जाती है। मतलब आप ऐसा बोल सकते हो, एक क्रोम, एक होता है डाउन सिंड्रोम, एक होता है टर्नर सिंड्रोम और एक होता है क्निफर सिंड्रोम। तो डाउन सिंड्रोम में ट्राइजोमी होती है और टर्नर सिंड्रोम में एक कम होता है, राइट, वन क्रोमोसोम कम होता है। तो इसकी वजह से बहुत सारी प्रॉब्लम आती है।
जैसे कि एपिकेंथियल फोल्ड होता है, लो पोस्टीरियर हेयर लाइन होती है, क्यूबिटस वल्गस होता है, ब्रॉड चेस्ट होती है, कार्डियोवेस्कुलर में प्रॉब्लम होती है, हाइपर कन्वेक्स फिंगर हो, फिंगर नेल्स होती हैं, पिगमेंटेड नेवी होती है, सेक्स क्रोमेटिन नेगेटिव होता है। तो ऐसे बहुत सारे प्रॉब्लम्स आते हैं। तो यहाँ पे सारे ही ऑप्शन रहेंगे। देखो सोचो, एक क्रोमोसोम की वजह से एक इंसान को या किसी उसको अलग ही कर दिया जाता है, मतलब उसको कैटेगरी, देखो इसमें पर्सन की गलती थोड़ी ना है, एक क्रोमोसोम गलत होने की वजह से इंसान मतलब उस पर्सन को अलग ही कर दिया जाता है लाइफ से कि वो अलग पर्सन बन चुका है। गलती तो किसकी भी नहीं है, फिर भी क्यों करते हैं, सोचिएगा इस बारे में। हम खुद इस तरीके से देखते हैं चीजों को। फोर्थ का ऑप्शन आता है ऑल ऑफ these. Next आता है हमारा law of a independent assortment. तो लॉ ऑफ इंडिपेंडेंट एसॉर्टमेंट में ये डायरेक्टली क्रॉस के बारे में पूछा गया है। तो इसमें इंडिपेंडेंट एसॉर्टमेंट में जैसे कि हमने एक येलो मतलब येलो और राउंड शीट लिया और एक हमने ग्रीन एंड व्रिंकल लिया, दो मतलब क्रॉस लिए, जिसमें कि हमें ये क्या है, डबल लिया, ठीक है, डाई हाइब्रिड क्रॉस एक टाइप का। येलो राउंडेड की देखो 16 टोटल बनते हैं इनसे, तो नाइन राउंड येलो राउंडेड कितने हो गए, सिक्स नाइन, मतलब रेशियो इसकी रहेगी three ratio three ratio three ratio one, ये रेशियो रहती है किसकी, डाई हाइब्रिड क्रॉस की। तो right answer is di hybrid cross. Test cross में हम क्रॉस करवाते हैं रिसेसिव के साथ, बैक क्रॉस में हम डोमिनेंट के साथ क्रॉस करवाते हैं, मोनो मोनो हाइब्रिड में सिंगल जो पार्टिसिपेट करता है। फिर आता है जीनोटिपिक रेशियो, एक होती है फिनोटिपिक। जीनोटिपिक से समझिए जीन की बात की गई है, अंदर क्या है। फिनोटिपिक फोटो आउटर लुक क्या है। तो यहाँ पे एक ट्रेड लिया टॉल, एक लिया ड्वार्फ, मोनो मतलब वन ट्रेड। तो फर्स्ट जनरेशन में मिला टीटी, सेकंड में इनको हाइब्रिड करवाया, मतलब इसके आगे ग्रोथ हुई, तो इसमें ऑब्टेन हुए दो, मतलब अगर हम फिनोटिपिक बाहर से देखें तो ऑब्वियसली है जिसकी पावर ज्यादा होगी वो शो होगा, तो डोमिनेंट ट्रेड है टॉल तो वो ज्यादा शो होगा। Phenotypic ratio three ratio one, genotypic one ratio two ratio one. ये एफ टू जनरेशन में, कई बार इसका एफ वन जनरेशन से आ जाता है, कई बार एफ टू जनरेशन से आता है, कई बार फिनोटिपिक आता है, जीनोटिपिक आता है। सो इंपॉर्टेंट है three ratio four one ratio four, ये रेशियो आप देख सकते हैं, कई बार रेशियो करके भी क्वेश्चन आ सकता है। देखिए नए क्वेश्चन नहीं आते हैं, ये सारी चीजें आपको करवाई गई हैं, नए क्वेश्चन कुछ भी नहीं आते, वही चीजें रिपीट कर करके आती हैं। तो जीनोटिपिक रेशियो रहेगी B one ratio two ratio one, right.
नेक्स्ट आता है which of the following not a disaccharide. Disaccharide मतलब डबल शुगर कौन सी नहीं है। सुक्रोज की बात करें तो, उम, सुक्रोज आता है ग्लूकोज प्लस फ्रक्टोज, लैक्टोज आता है ग्लूकोज प्लस गैलेक्टोज, माल्टोज आता है ग्लूकोज प्लस ग्लूकोज। अब ग्लूकोज सिंगल यूनिट है तो कौन सी नहीं है? Option D is the correct. Next is junction between. देखो न्यूरॉन आपको पता है हमारी बॉडी का सबसे लॉन्गेस्ट सेल है, ये सिस्टम ठीक है तो सब कुछ ठीक है। तो एक न्यूरॉन जैसे खत्म हुआ अगले न्यूरॉन से अटैच होता है, तो आप यहाँ पे और पिक्चर में एक और पिक्चर है, जैसे कि ये खत्म हुआ तो ये कनेक्ट होता है यहाँ से, इसको हम सिनेप्सिस बोलते हैं। यहाँ पे फ्लूइड होता है, अगर ये फ्लूइड वेल डिफाइन है सब कुछ है तो अच्छे से होगा, अगर डिफाइंड नहीं है तो होगी ही प्रॉब्लम। तो सिनेप्सिस। नोड ऑफ रेनेवर ये माइलेटेड न्यूरॉन में होते हैं। लूप ऑफ हेनल ये तो आपको पता है ये पार्ट है न्यूरॉन हमारे एक्सक्रीटरी सिस्टम का। एक्सॉन भी न्यूरॉन का पार्ट है, तो ऑप्शन यहाँ पे हमारा बी करेक्ट बन जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा आता है the study of a internal structure. इस क्वेश्चन का ना थोड़ा सा डाउट है, मतलब इसमें देखो मॉर्फोलॉजी बाहर का स्ट्रक्चर, टैक्सोनॉमी जब अरेंजमेंट करते हैं थिंग, फिजियोलॉजी प्लांट के बारे में सब कुछ है, पर अकॉर्डिंग टू NCERT देखी जाए तो NCERT में तो एनाटॉमी बोला है। अगर आप, अ, मेल करके बोलें कि हम ड्यू टू अगर मतलब NCERT देखा जाए तो NCERT में यहाँ पे, अ, इंटरनल स्ट्रक्चर एनाटॉमी आता है, पर अगर वो मतलब NCERT तो एनाटॉमी है, बट अगर दूसरे तरीके से देखा जाए तो फिजियोलॉजी में हम पूरा फिजिकल बेसिस पे चीजें आ जाती हैं, तो फिजियोलॉजी तो डायरेक्ट आंसर नहीं आएगा इसका। अब क्या पता वो क्या एक्सप्लेनेशन करते हैं, बट आप, अ, फाइनल आंसर की में क्या आता है, क्या प-, आपको ग्रेस मार्क भी मिल सकता है अगर आप वहाँ पे कमेंट करें, क्योंकि कहीं ना कहीं इनडायरेक्टली वे से इसको फिजियोलॉजी में भी कंसीडर कर सकते हैं, क्योंकि फिजियोलॉजी में तो हर चीज आ गई ना उसके अंदर की। तो फिजिक्स तो पता ही है क्या आता है। तो इसमें अगर आपको कोई डाउट है, कुछ भी है, तो कमेंट सेक्शन में, मतलब इस क्वेश्चन से रिगार्डिंग कि आपका क्या व्यू है, आप कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। Study of a pollen grain, देखो पोमोलॉजी ये फ्रूट से रिलेटेड है, मैंने आपको बताया था। पेलेंटोलॉजी ये आती है पॉलन ग्रेन से। फाइकोलॉजी ये एल्गी की स्टडी है। माइकोलॉजी आती है फंजाई। तो पेपर में जरूरी नहीं है कि आपको एग्जैक्ट आंसर आता ही हो, जैसे कि हर क्वेश्चन का। कई बार कुछ क्वेश्चन लॉजिकली, कई बार कुछ क्वेश्चन आपके आते हुए क्वेश्चन से सही आंसर निकालने का भी है।
जैसे कि माना आपको प्लांट ये नहीं आता था, ये वर्ड नहीं सुना है आपने, तो ये तो सुने हैं, ये पहले भी आया था। हर चैप्टर के आपके क्वेश्चन देखो, हमारे पास अगर किसी को नोट्स भी चाहिए सिंगली तो नोट्स भी अवेलेबल हैं, आप नीचे दिए गए नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं कि उनको क्लासेस नहीं लेनी है, नेटवर्क इश्यू कुछ भी रहता है तो आप हमसे ये चीज़ डिस्कस कर सकते हैं। तो most abundant element in present in plant, तो मोस्ट अबंडेंट की बात करें तो हम सोचते हैं एनवायरनमेंट में नाइट्रोजन सबसे ज्यादा है तो मोस्ट अबंडेंट नाइट्रोजन आना चाहिए, बट नहीं, हम most of organic compound carbon, oxygen, hydrogen के बने होते हैं। तो कार्बन 47%, ऑक्सीजन 30%, हाइड्रोजन 9%, फिर नाइट्रोजन, फॉस्फोरस, सल्फर, पोटेशियम और अदर एलिमेंट। ये रेशियो आप एग्जैक्ट देख सकते हो चार्ट। तो right answer is carbon, right. चलिए फिर बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन आता है water released as droplet, this is called. Water के रू-, जब देखो ना, ये चीज तो सबने देखी होगी, ऑब्वियसली सबने देखी होगी। तो वाटर ड्रॉपलेट ऐसे बन जाते हैं, ये किसकी वजह से होता है? ये होता है नीचे से प्रेशर तो पड़ रहा है, रूट में प्रेशर पड़ रहा है, अपवर्ड पानी जा रहा है, बट अब एटमॉस्फेयर पहले ही उसको जरूरत ही नहीं है, तो वो, अ, ट्रांसपीरेशन नहीं होती, तो ड्रॉपलेट के फॉर्म में ये रह जाता है। तो और ड्रॉपलेट में मदद करते हैं हाइड्रोथोड, ये जो रिलीज होता है ना यहाँ पे हाइड्रोथ्रोड होते हैं जो मदद करते हैं इसमें। तो इस क्वेश्चन में अब कॉन्ट्राडिक्शन ये है, आपको ये बताया गया था कि रूट प्रेशर गटेशन रिलेटेड है, बट इसमें ड्रॉपलेट जो रिलीज होती है वो गटेशन के थ्रू होती है। रूट पे प्रेशर पड़ता है तो गटेशन होती है, गटेशन होती है, ड्रॉपलेट होती है हाइड्रोथ्रोट के थ्रू, ट्रांसपीरेशन वाटर का, अ, के फॉर्म में जा रहा है। अ, सो ये आ गया। Next question is corroid root. अगर देखें ये है कोरॉइड रूट, राइट, तो ये देख सकते हैं। तो कोरॉइड रूट मेनली होती हैं साइकस में, ठीक है, इसमें होती हैं साइकस। और ये किसके पार्ट हैं? साइकस एंड पाइनस। पाइनस से चिलगोजा मिलता है, साइकस से सैगो ऑब्टेन होता है, किया था हमने, आपको पूरी चीजें हैं। आप अगर आप ऐसा बोलो कि हमने नहीं किया था कुछ भी है, तो आप खुद नोट्स उठा के इस चैप्टर को देख लो, मतलब हर चैप्टर को देख लो, चीजें हैं। तो ये आ गया, ये आते हैं हमारे टेरिडोफाइट्स के अंदर, सॉरी जिम्नोस्पर्म्स के अंदर। किसके अंदर आते हैं? जिम्नोस्पर्म। ये चीज याद रखना। देखो पिक्चर देख ली। अब Common, uh, common bottle gourd is a whose product of, common जो बॉटल कॉर्ड है वो किसका प्रोडक्ट है? देखो ये आता है हमारा प्लांट का स्ट्रक्चर, जैसे कि बाहर वाली लेयर को फैलम बोलेंगे, फैलोजन, फैलोडम। मैंने बताया था ऊपर बाहर वाली लेयर को, देखो यहाँ पे नाम लिखा है cork, cork cambium, secondary cortex. तो जो पूछा गया है प्रोडक्ट है बॉटल, बॉटल कॉक, ये है फैलोजन, मतलब किससे है? फैलोजन से ऑब्टेन होता है। कई बार इनका अदर नेम से क्वेश्चन आ जाता है, कई बार इनके पूछा जाता है फैलोडम से ऊपर कौन सी होती है, फैलम से नीचे कौन सी होती है, इस तरीके से क्वेश्चन आते हैं। सो, इसमें हम राइट आंसर कर देंगे फैलोजन। जाइलम आपको पता है वाटर की ट्रांसपोर्टेशन में मदद करता है, राइट। नेक्स्ट आता है हमारा एज, प्लांट की एज को कैसे डिटरमाइन। तो ऐसे रिंग हमने देखा होगा प्लांट में रिंग बनी होती है, ये रिंग हर सीजनल रिंग होती है, तो हर सीजन में ग्रो होगी और जिसकी वजह से पता लगा होगा कि इतनी एज का है प्लांट, ठीक है। अब देखो हो सकता, आपने ऑब्जर्व करना जो छोटे प्लांट होंगे जिसको भी बेशक गिर्थ होगी उसकी, पर उसमें लाइनिंग जो होगी एज इससे पता लगी। और स्टडी को क्या बोलते हैं ये भी कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। ग्रोथ रिंग की वजह से हमें पता लगता है, ठीक है। अ, फिर अब बात करेंगे एम्ब्रियो सैक। एम्ब्रियो सैक कहाँ पे होती है? जैसे कि प्लांट में ऊपर, मतलब फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम की बात करें तो ऊपर होता है स्टिग्मा, स्टाइल, ओवरी। ओवरी के अंदर ओव्यूल होते हैं, यहाँ पे होती है एम्ब्रियो सैक, जहाँ पे एम्ब्रियो बन रहा होता है, राइट। ये चीज याद रखना। और फिर इसका राइट आंसर क्या बन गया? ओव्यूल। देखो अगर आप बोलोगे ये क्वेश्चन करवाए हैं, अगर आप बोलोगे पूरा एक लाइन करके वैसा नहीं करवाया गया है, बट हाँ स्टिल इस तरीके से करवाया गया है कि आपका पॉइंट कवर अप हो, मतलब चीजें लिखी हुई हैं उसमें। फिर which of the following not a component of a chlorophyll. हम क्लोरोफिल का स्ट्रक्चर देखते हैं। देखो मैग्नीशियम है, नाइट्रोजन है, कार्बन है, हाइड्रोजन है, ऑक्सीजन है, बाकी कोई भी नहीं है। देखो हेड को बोलते हैं परफिन रिंग और रिंग को बोलते हैं पाइटॉल रिंग। तो यहाँ पे कैल्शियम इसका पार्ट नहीं है, तो right answer is calcium. Second question आता है core element magnesium. So next is, next की बात करें हम तो अभी हमारा तो 17 क्वेश्चन कवर हुए। अब 18 question, which of the following rich source of vitamin B twelve. Vitamin B twelve का मिल्क के प्रोडक्ट का मतलब अगर बोले मिल्क के प्रोडक्ट जो आते हैं वो मेनली मिल्क के प्रोडक्ट के होते हैं, मतलब विटामिन बी ट्वेल्व मिल्क के जितने भी प्रोडक्ट होते हैं उसमें रिच होता है। अ, साइनोकोबालामिन इसका नाम है। अगर पूछा जाए किस विटामिन में, अ, क्या होते हैं, पूछा जाता है कोबाल्ट होता है, तो vitamin B twelve. Sexual reproduction structure of a hydra, hydra coelenterata का पार्ट, उम, के अंदर आता है। तो ये जो हाइड्रा में ये बड बनते हैं ना, बड के थ्रू धीरे धीरे ये बड़ा होता रहेगा और ये टूट जाएँगे, टूटने के बाद उसके बाद नया ऑर्गेनिज्म बन जाएगा। तो किसके थ्रू रिप्रोड्यूस करता है? बड। किसका पार्ट आता है? कोलेंट्रेटा, पोरिफेरा कोलेंट्रेटा सेकेंड नंबर पे आता है। An example of a semi dwarf variety, देखो I R A तो ये तो राइस की सेमी ड्वार्फ है, ट्रिटिकम वीट की आती है, सोनालिका है वीट की सेमी ड्वार्फ, सैकरम तो शुगर केन आता है। Next is pitcher in a mantle, sorry mantle आ गया, मेंटल तो आना ही नहीं इसमें, निमेंथस, निपेंथस, ठीक है। तो मॉडिफाइड फॉर्म ऑफ, किससे मॉडिफाई करता है? तो पिक्चर प्लांट को इंसेक्टिवोरस भी प्लांट बोलते हैं, क्योंकि प्लांट अपनी न्यूट्रिशन पूरी नहीं कर पाता तो उसमें इंसेक्ट गया और उसने उसको खा लिया। तो ये है, ठीक है, ये पिक्चर, इसके अंदर इंसेक्ट गया, ये ढक्कन सब बंद हो जाता है और वो उसको न्यूट्रिशन उससे ले लेता है। तो ये किससे? लैमिना के, लैमिना यही है ना आगे, इसके थ्रू आगे ग्रो कर रहा है, मतलब इसी के, इसी के अंदर होता है। तो किससे रिप्रोड्यूस होता है? लैमिना। देखो पिक्चर देख ली, चीजें माइंड में रहती हैं। अगर जो मतलब तैयारी कर रहे हैं अच्छे से तो एक दो बार देख लो वीडियो को, आपका कवर अप आसानी से हो जाएगा, कोई टेंशन नहीं रहेगी कि क्या कवर अप कैसे होगा क्या नहीं होगा। पॉलिनेशन ऑफ ए मेज, देखो पॉलिनेशन होती है ट्रांसफर ऑफ ए, मतलब कैसे जा रहा है, ट्रांसफर हो रहा है। फिर आती है self pollination and cross pollination. देखो, देखो ये इस टाइप के नोट्स हमारे बने हैं, फ्लो चार्ट टाइप के। अगर किसी को सिर्फ नोट्स चाहिए तो आप हमारे से डायरेक्ट कांटेक्ट कर सकते हैं, आपको नोट्स भी मिल जाएँगे। सेल्फ पॉलिनेशन की बात करें, इस टेक प्लेस मोनोशियस प्लांट, ठीक है। क्रॉस में, अ, अनदर प्लांट में सेल्फ पॉलिनेशन भी दो टाइप्स की होती है, ऑटोगैमी, जिनेटोगैमी। अ, फिर, अ, क्रॉस पॉलिनेशन एबायोटिक, अ, फिर आती है हमारी हाँ, हाइड्रोफि, एबायोटिक में नॉन लिविंग सोर्स है, एनोमोफिली, हाइड्रोफिली, बायोटिक में एनोमोफिली, चिरटफिली, मेलाकोफिली और एंथोफिली। तो हमसे क्वेश्चन पूछा था मेज में किसमें हो रही है, तो मेज में किसमें हो रही है? विंड के थ्रू। क्या बोलते हैं? एनीमोफिली। पूरा तो एक्सप्लेन नहीं करूँगी, अब नोट डाउन कर सकते हैं इसको, नोट्स हमारे इस तरीके से आपको अवेलेबल होंगे।
सो हमारी आ जाती है पॉलिनेशन बाय एयर, दोनों में एयर है बट यहाँ पे ऑप्शन रेन था पेपर में, राइट। चलिए फिर नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा आता है ट्रांसजेनिक क्रॉप। ट्रांसजेनिक जो क्रॉप होती है, अ, develop to tolerate a herbicide are, तो इसका आंसर है टोमेटो एंड टोबैको। NCERT में डायरेक्ट क्वेश्चन है। ट्रांसजेनिक होता है जिसको हम स्पेसिफिक तरीके से ग्रो करवाते हैं, इसका NCERT में नहीं है बट, uh, रिसर्च सर्च करके थोड़ा चेकआउट किया था तो टोमेटो एंड टोबैको आया था। Next, fruit and leaf drop of earlier stage can be, देखो अब जो ग्रोथ में मदद करता है और माना कोई चीज खत्म हो रही है तो जो ग्रोथ में मदद करता है अगर वो रिलीज होगा तो फटाफट अच्छे से ग्रोथ होगी। तो auxin, fruit and leaf drop earlier stage में होती है जो ऑक्सीन के थ्रू होती है। साइटोकाइनिन सेल डिवीजन, इथाइलिन से इथेपॉन गैसियस हार्मोन है, जिबरलिन एक ग्रोथ हार्मोन है, राइट। हम्म, फिर नेक्स्ट क्वेश्चन, सुपीरियर ओवरी। देखो तीन कंडीशंस आती हैं, हाइपोगाइनस, पेरीगाइनस, एपिगाइनस, राइट। तो यहाँ पे लिखा है हाइपोगाइनस ओवरी सिम सुपीरियर, क्या है? ओवरी सुपीरियर है, हाइपो मतलब ऊपर, पेरी मतलब ओवरी सेंटर में होती है। एग्जाम्पल पक्का याद रखना, रोज, चेरी, पीच, कई बार इसके एग्जाम्पल से क्वेश्चन आते हैं, कई बार डेफिनेशन से क्वेश्चन आते हैं। एपीगाइनस, इसमें क्या होता है? एपी नीचे, ovary present in inferior, cucumber, daffodil. तो और भी बहुत सारे एग्जाम्पल हैं, एग्जाम्पल करके भी क्वेश्चन आते हैं, तो इसको माइंड में रखना। सुपीरियर ओवरी था, right answer is hypogynous. Next question अभी हम करते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन आता है मिडल लैमिना। तो जो मिडल लैमिना होता है सेल का, वो बना होता है कैल्शियम के पैक्ट। इतनी बार क्वेश्चन पूछा है मैंने, कैल्शियम एंड मैग्नीशियम के pectate, right. Cell organelle is absent in almost all plant. कौन सी चीज है इनमें से जो अब्सेंट होती है बहुत सारे प्लांट में? तो बात करें अगर हम, तो जो सेंट्रियोल होता है वो अब्सेंट होता है। लाइसोसोम को हम सुसाइडल बैग बोलते हैं क्योंकि ये खुद ही खत्म हो जाता है। वैक्यूल सबसे लार्ज अमाउंट में होता है प्लांट में। गोल्जी अपरेटस पैकेजिंग का काम करता है। इनकी डिस्कवरी, इनके इससे बहुत क्वेश्चंस आते हैं, इसके तो शॉर्ट नोट्स भी प्रोवाइड करवाए थे आपको। DNA amount become half in this phase, किस फेज में होता है? जब मैंने क्वेश्चन करवाया था तो ये क्वेश्चन को मैंने गलत बताया था, मैंने इंटरफेज बताया था, बट, uh, इसका राइट आंसर हो जाता है एनाफेज 1, राइट। तो एनाफेज 1 में ये डीएनए अमाउंट हाफ हो जाता है।
और किसमें होता है ये? मियोसिस में मेनली ये चीज होती है, राइट। एनाफेज, एनाफेज से मैंने एक और चीज बताई थी, अलग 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 चले जाते हैं, साइड में चले जाते हैं, डीएनए अमाउंट हाफ हो जाता है। Anaphase 1, option C is the correct. Next question, major site for lipid synthesis. देखो एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम दो टाइप्स का होता है जो ट्रांसपोर्टेशन में काम करता है। एक रफ, रफ मतलब उसमें ना राइबोसोम लगे होते हैं, राइबोसोम है प्रोटीन की सिंथेसिस में मदद करता है, और एस ई आर लिपिड की सिंथेसिस में मदद करता है। देखो सेल है, सेल के अंदर न्यूक्लियस होता है, न्यूक्लियस को ब्रेन ऑफ द सेल बोलते हैं। रॉबर्ट ब्राउन ने इसकी डिस्कवरी की थी। उसके अंदर जो मटेरियल होता है वो न्यूक्लियोप्लाज्म, राइट। क्रांस एनाटॉमी, तो क्रांस एनाटॉमी की बात करें तो डायरेक्ट अगर आप एक बार सर्च करोगे तो शुगर केन आता है, पर शुगर केन, मेज, सोयासम सब में होती है क्रांस एनाटॉमी, राइट। तो ये याद रखना, ठीक है। ऐसे तो ये मीजोफिल सेल में होती है सी थ्री में, सी फोर में ये बंडल सीड सेल में होती है, क्योंकि सी फोर प्लांट वहां पे ग्रो करते हैं जहाँ जिनको हाई टेम्परेचर या ज्यादा पानी की जरूरत होती है, तो ये आते हैं। तो इसमें भी ऑल ऑफ दिस, ये भी शायद मैंने गलत बताया था, शुगर, क्योंकि फर्स्ट ऑप्शन में शुगर केन था और फर्स्ट ही करेक्ट किया जाता है, बट ऑल ऑफ दिस इसमें करेक्ट बन जाता है। Option D is the correct. Next की देखो चीजें लिखी हुई है यहाँ पे, आप एक बार पढ़ सकते हैं चीजों को। ग्लाइकोलिसिस, सभी सांस लेते हैं, जो भी जी रहे हैं वो सभी सांस ही लेते हैं। तो क्या होता है उसमें? तो ग्लूकोज है जो, ग्लूकोज सबसे पहले कन्वर्ट होता है पायरुवेट में और एनर्जी में। अब ये कन्वर्ट होता है, ये एरोबिक हो या एनारोबिक हो, दोनों में सेम होता है। ये सब कुछ हो रहा है साइटोप्लाज्म के अंदर, राइट। इस प्रोसेस को बोलते हैं ग्लाइकोजेनेसिस, ईएमपी पाथवे। क्या बोलते हैं? EMP pathway. फिर पायरुवेट से अगर वहां पे ऑक्सीजन नहीं होगी तो इथेनॉल, कार्बन डाइऑक्साइड, एनर्जी बन जाएगा। आ, कुछ टाइम के लिए ऑक्सीजन मसल में कम होगी, जैसे बहुत एक्सरसाइज करते हैं या नया काम किया, दर्द हो जाती है, तो लैक्टिक एसिड प्लस एनर्जी। और प्रेजेंस ऑफ ऑक्सीजन होती है तो carbon dioxide, water, energy in mitochondria. तो सारे क्वेश्चन आ सकते हैं कि ग्लाइकोलिसिस में एंड प्रोडक्ट क्या बनता है, ग्लाइकोलिसिस होती क्या है, ईएमपी का अदर नेम क्या है, कितने एटीपी बनते हैं, आ, अगर आ, जो कि पायरुवेट से कार्बन डाइऑक्साइड हो बनती कहाँ पे? माइटोकॉन्ड्रिया। माइटोकॉन्ड्रिया को हम क्या बोलते हैं? Power house of the cell. तो बात करेंगे साइटोप्लाज्म, ठीक है। क्लोरोप्लास्ट को किचन ऑफ द सेल बोलते हैं। देखो पावर बोलते हैं क्योंकि एनर्जी यहाँ बनती है। क्लोरोप्लास्ट को किचन बोलते हैं क्योंकि खाना बनता है यहाँ पे। न्यूक्लियस तो ब्रेन ऑफ द सेल होता है क्योंकि सारी चीजें तो यही कंट्रोल करता है। देखो आप जैसे क्लासेस लगा रहे हो, मैं जब पढ़ाती हूँ तो मैं पिक्चर के थ्रू पढ़ाती हूँ। अब आप खुद पढ़ रहे हैं तो जो भी टॉपिक पढ़ रहे हो उसको साथ साथ इमेजेस देखो, जितनी इमेजेस देखोगे उतना आपके लिए आसान हो जाएगा। देखो कॉटिलीडन ऑफ ए मेज, तो कॉटिलीडन ऑफ जैसे कि ये मेज है, मेज का एक पीस लिया, उसका हिस्सा देखा, तो जो कॉटिलीडन होता है वो है स्कूटेलम। कॉलियोपटाइल से शूट डेवलप होती है, कॉलियोराइजा से रूट डेवलप होती है। स्कूटेलम जो होता है उसके कॉटिलीडन को हम कहते हैं क्या है? स्कूटेलम। रूट, शूट, एंडोस्पर्म अंदर वाला हिस्सा आता है प्लांट का, मतलब जो भी हम खा रहे हैं। देखो ये देख सकते हैं क्लियर इमेज, वो क्लियर नहीं थी। सो कंटिन्यू, देखो सेल्फ पॉलिनेशन अभी बताया था, सेल्फ पॉलिनेशन क्या होता है? सेल्फ पॉलिनेशन होता है कंटिन्यू प्लांट ग्रो करे जा रहे हैं, ग्रो करे जा रहे हैं, और आ, मतलब आप ऐसे बोल सकते हो, ए, मतलब उन प्लांट्स में जिनमें सेम ही तरीके से आ, मतलब एक ही मतलब मेल एंड फीमेल एक में ही होते हैं, मेनली उनमें ये होता है। तो इसकी वजह से क्या होगा, कंटिन्यू सेल्फ पॉलिनेशन कर रहे हैं, इन ब्रीडिंग डिप्रेशन होगा। So flowering develop device discourage self pollination और एनकरेज करेगा क्रॉस पॉलिनेशन को। तो ये है inbreeding depression, option D is the correct, right. तो ये आप देख सकते हैं, बाकी बहुत सारे पॉइंट्स यहाँ पे लिखे हैं। फिर आता है the organism that completely lacks cell wall, ठीक है, नहीं होती, जिसको जोकर ऑफ द सेल भी बोलते हैं, कितनी बार करवाया है, माइकोप्लाज्म। सो ये है, <clears throat> देखिए चीजें वही हैं जो आपको करवाई गई हैं, NCERT बेस ही हैं, बट ये भी रिवीजन कैसे करते हैं क्या नहीं करते हैं। देखो अगर आप बहुत अच्छे से बात करें तो अगर आपके पास NCERT है तो NCERT को अच्छे से कवर करने के लिए चार से पाँच महीने लगते हैं अगर अच्छे से कवर करना। वैसे तो प्लस वन प्लस टू में तो दो साल लगते हैं, तो अगर हम बड़े हैं, हमें समझ है थोड़ी सी, तो हमें तीन से चार महीने या चार से पाँच महीने, मतलब तीन से पाँच महीने के बीच में लगते हैं। अब आप किस स्पीड से पढ़ते हो वो मैटर करता है। बाकी अगर आपको थोड़ी बहुत पता है तो चार महीने में कवर हो जाएगा, नोट्स हैं तो आपके दो महीने में कवर हो जाएगा, दो से तीन महीने, ठीक है। तो जो कि हमारी स्ट्रेटजी रहती है, बहुत ज़्यादा भी एक साथ नहीं, थोड़ा थोड़ा हर चीज़। देखो करनी ही है तैयारी, वी आर द टीचर, तो ढंग से ही पढ़िए।
सो मेंडल, मेंडल थे जिन्होंने बायो को सबसे पहली बार, अ, केमिक, मतलब, अ, आप बोल सकते हो पहली बार इसको जोड़ा था किसके साथ, इसको मैथ के कैलकुलेशन के साथ जोड़ा था। मेंडल ने जेनेटिक ट्रेट के बारे में बताया था। इस पर 3 से 4 क्वेश्चन आए हैं जीन्स के बारे में। तो इन्होंने 1856, 1863। तो हर बार पेपर में ना 2-3 क्वेश्चन तो ऐसे ही होते हैं लॉजिकली। जितना लॉजिकली आप इसको मतलब चीजों को करोगे, समझोगे, उतना अच्छा आप रिस्पॉन्स कर सकते हैं। सो, ये बन जाता है। अब next question is fibrous root. देखो 2 टाइप्स की रूट होती है, इसका क्वेश्चन भी मैंने गलत बोला था। तो फाइब्रस रूट दो, रूट्स दो टाइप की होती है, tap root, fibrous root. Tap root dicot में होती है, फाइब्रस रूट मोनोकॉट में होती है। ठीक है, टैप रूट जैसे कि ये फाइब्रस मेज वगैरह इन चीजों में होती है। टैप रूट जैसे कि आपको एग्जाम्पल भी करवाया था, टैप रूट होती है जैसे गाजर, मूली, इन सब में। डाइकॉट, डबल कॉटिलीडन, फाइब्रस तो सिंगल कॉटिलीडन होता है, तो मोनोकॉट। देखो पोटाइडोफाइट में वेस्कुलर सिस्टम डेवलप होता है, ब्रायोफाइट्स को हम amphibians of the plant kingdom बोलते हैं, याद रखिएगा। नेक्स्ट इज कैस्पीरियन स्ट्रिप, मतलब कैस्पीरियन स्ट्रिप कहाँ पे फाउंड होती है सेल, तो ये होती है, देखो कैस्पीरियन स्ट्रिप देखेंगे, सेल है ये, ये ना मेनली रूट्स में होती है, वाटर एब्जॉर्प्शन में मदद करती है। जो इलेवेंथ चैप्टर था उसमें किया था वाटर एब्जॉर्प्शन के पाथवे, सिम्प्लास्ट, एपोप्लास्ट और एक क्या था वेस्कुलर। तो एपोप्लास्ट में तो बाहर बाहर से गया, सिम्प्लास्ट में अंदर से गया, और, अ, थर्ड था कैस्पीरियन स्ट्रिप्स के, मतलब, मतलब कैस्पीरियन स्ट्रिप के थ्रू भी मूवमेंट होती है। तो ये कहाँ होती है? Endodermis of a root. Option B is the correct. Next की तरफ बढ़ते हैं, which part of the world has the highest density of organism, सबसे ज्यादा कहाँ पे होती है? तो यहाँ पे होती है tropical rain forest. Option B is the correct. Pneumatic bone, फिर हॉलो बोन्स होती हैं। हॉलो बोन्स किसमें होती हैं? जो उड़ते हैं। हल्की बोन्स होंगी तभी तो उड़ पाएँगे, और हल्की बोन्स ही नहीं होंगी तो वो उड़ नहीं पाएँगे। किसमें होती हैं? एवीज में। Option B is the correct. Next, which of the following correctly match? तो फर्स्ट था सी ऑर्चिन, ये हमारे एकाइनोडर्मेटा के अंदर आता है। एंजल फिश, ये फिश है, एक्वेरियम वाली फिश है। Devil fish, octopus, Mollusca, sea anemone, ये, अ, हमारा जैसे कि अगर हम बात करें which of the following correctly match करता है, सी एनेमन कोलेंट्रेटा के अंदर आता है, राइट।
मोस्ट अबंडेंट डब्ल्यूबीसी। देखो वाइट ब्लड सेल दो टाइप्स के होते हैं, ग्लैन, अ, ग्रैनुलोसाइट और ग्रैनुलोसाइट, बहुत बार पूछा है मैंने। तो neutrophil, basophil, eosinophil and basophil, lymphocyte, monocyte. सबसे ज्यादा अमाउंट में न्यूरोफिल होता है, ठीक है, उसके बाद लिम्फोसाइट। तो इसका रोल सब कुछ बहुत बार रिपीट किया है मैंने। Most abundant neutrophil, right. Next की तरफ बढ़ते हैं, ये हमने कर लिया। हीमोडायलिसिस, तो ना जिनको किडनी की प्रॉब्लम होती है, उनका स्टोरेज प्रॉब्लम, कोई कैसी प्रॉब्लम, कोई कैसी प्रॉब्लम, तो वो आती है haemodialysis. Most common, most common रहती है इसमें रह, मतलब ये है यूरेमिया। यूरेमिया में ना ब्लड में देखो हीमोडायलिसिस किया जाता है जब किसी की किडनी प्रॉपर वर्क नहीं कर रही, यानी ब्लड में इम्प्योरिटी है, तो उसको क्लीन करने के लिए उसको साफ किया जाता है, तो हीमोडायलिसिस की जाती है। यूरेमिया। कैलकुली मतलब स्टोन, हार्ड स्टोन। एडिमा आता है, स्वेलिंग हो जाती है, और glycosuria excess sugar in urine, glycosuria excess sugar in urine. Pons, pons किसका पार्ट है? देखिए ब्रेन है, तो ब्रेन में फोर ब्रेन का पार्ट है cerebrum, hypothalamus, thalamus, olfactory lobe. Mid brain, अ, बीच में आता है, अ, फिर आता है हाइंड ब्रेन, हाइंड ब्रेन का पार्ट आता है सेरिबेलम, पोन, मेडुला। तो हमसे पोन पूछा गया था, hind brain, right answer is hind brain. Next question की तरफ बढ़ते हैं। Which of the following not a involvement of a muscle contraction. देखो कैल्शियम तो जरूरी है, एक्टिन ट्रोपोनिन तो होता ही है क्योंकि ये प्रोटीन है, एक्टिन के अंदर ही ट्रोपोनिन आता है, आपने पढ़ा, हमने पढ़ा है अच्छे से, जिसमें नहीं बता, मैं बता देती हूँ। एक्टिन के अंदर ट्रोपोनिन आता है, मैग्नीशियम नहीं होता मसल कॉन्ट्रैक्शन। तो ये लॉजिक था कि ये, ये चीजें होती हैं, ये चीज नहीं होती। तो एक्टिन मायोसिन थिक होती है और एक्टिन लाइट होती है, ये सारे portion. Region of a vertebrate eye, ठीक है, where optic nerve pass out retina, तो ऑप्टिक नर्व पास आउट होती हैं, तो उस देखो एक सारी ऑप्टिक नर्व एक पॉइंट से, अ, स्पॉट होती हैं, जिसको हम ब्लाइंड स्पॉट बोलते हैं। क्या बोलते हैं? Blind spot. एक और वर्ड है फोबिया। ब्लाइंड स्पॉट जहाँ पे ना, अ, ऑप्टिक नर्व पास थ्रू होती है और इसमें कोई विजुअल एड नहीं होती, मतलब इमेज नहीं होती। फोबिया में सबसे ज्यादा इमेजेस बनती हैं, मतलब, अ, कलर, कलरिंग होती है, मतलब आप ऐसे बोल सकते हो, अ, न्यूरो विजुअल, सबसे ज्यादा विजुअल अकरिंग होती है, रेटिना में इमेज बनती है।
कॉर्निया डोनेटिंग पार्ट होता है, प्यूपल में लाइट एंटर होती है। Iris coloured part of a eye, iris pupil के साइज को कंट्रोल करता है। जो बीच में काला काला सा दिखता है ना, वो प्यूपल है। बाकी जो भी ऐसे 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 दिखती हैं आपको साइड में, जो किसे आप देख लेना, लाइट डालते हो तो वो चेंज होती है या साइज चेंज होता है, वो सब कुछ। तो राइट आंसर इसका बन जाएगा blind spot. Optic chiasma mid brain का पार्ट है, ये भी विजुअल पाथवे में मदद करता है, तभी इसको यहाँ पे कंसीडर किया है। ऑप्टिक चियास्मा याद रखिएगा, देखो ये ब्लाइंड स्पॉट सब कुछ लिखा है ताकि आपको चीजों को समझने में आसानी हो। Which of the following is not a feature of a plasmid? Plasmid ना एक, अ, जब ना मतलब जीन स्पेसिफिक बनाना हो, कुछ करना हो, तो प्लाज्मिड से सिलेक्ट करते हैं हम, वहां पे मॉडिफाई करते हैं, तब न्यू चीज बनती है। ऐसा नहीं कुछ भी एकदम लिया चलो हो गया सब कुछ बन गया। तो प्लाज्मिड स्मॉल साइज होता है, सर्कुलर शेप होता है, piece of DNA, not a same as a chromosomal DNA, right. तो रेप्लिकेट इंडिपेंडेंटली कर सकता है ये, और found in bacteria, multicell organism में होता है। अब ये इनमें से नॉट ए फीचर पूछा है, सर्कुलर होता है राइट, ट्रांसफॉर्मेबल होता है राइट, सिंगुलर नहीं होता, सिंगल नहीं होता, डबल एंड सिंगल होता है, ठीक है। इंडिपेंडेंट रेप्लिकेशन करता है, सारे ठीक है, ठीक है। कई बार एक्सेप्ट, कई बार हम डायरेक्टली हम कर देते हैं चीजें और हमें पता नहीं लगती, राइट। कैटेकोलेमाइन आर, कैटेकोलेमाइन है क्या? कैटेकोलेमाइन होता है adrenaline and non adrenaline hormone, जो कि इमरजेंसी हार्मोन भी हम इसे कंसीडर करते हैं। हाइपोथैलेमस ब्रेन का पार्ट है, pituitary gland master of a gland बोला जाता है। थायराइड आयोडीन गले के पास होता है, पैराथायरॉयड कैल्शियम के बैलेंस को कंट्रोल करता है। ऑक्सीटोसिन बर्थ हार्मोन है। न, फिर वासोप्रेसिन हमारे बॉडी में जो भी बैलेंस है, कैसा बैलेंस हमारी बॉडी में जो भी, जैसे कि आप इसको कंसीडर कर सकते हैं लाइक एक्सक्रीटरी सिस्टम से रिलेटेड चीजें, वो सारी, राइट। ये हो गया। ग्राफ्टेड किडनी, ये नहीं था, थोड़ा सा लॉजिक लगाना पड़ना था इसमें, मतलब NCERT में नहीं थी ये लाइन, तो कंसीडर करते हैं। अगर होगी तो बताइएगा जरूर कमेंट सेक्शन में, अगर आपको कहीं मिलती है। तो grafted kidney main rejected in the patient due to, grafted kidney किसके थ्रू रिजेक्ट होती है, मतलब may be rejected in the patient due to, मतलब क्या ऐसा होता है कि जिसकी वजह से ग्राफ्टेड किडनी, मतलब ग्राफ्टेड का मतलब है ली गई किडनी, ठीक है, वो क्यों रिजेक्ट होती है? क्योंकि अगर उसकी बॉडी एक्सेप्ट ही नहीं करेगी, क्योंकि सबके बॉडी का सिस्टम अलग अलग होता है, तो cell mediated immune system. Humoral की बात करें, ये बी लिम्फोसाइट आते हैं, इस सेल में टी लिम्फोसाइट होते हैं जो सबसे लार्ज अमाउंट में होते हैं, तो अगर ये रिजेक्ट कर रही है तो अंदर बॉडी में एक्सेप्ट ही नहीं कर रही तो वो रिजेक्ट हो जाएगी। पैसिव इम्यूनिटी, ये रेडीमेड एंटीबॉडीज के मतलब जैसे आईजीजी जो मदर से डायरेक्ट रेडीमेड मिल गई मदर से बच्चे को। इनेट, इनेट आती है जब बाय बर्थ मिलती कि है ही आपकी बॉडी। देखो भगवान ने ना पूरी बॉडी का सिस्टम बनाया कि इंसान को कोई प्रॉब्लम नहीं हो, पर फिर भी इंसान अपनी बॉडी को खराब कर देता है अनहाइजीनिक खा के पी के। इंटरफेरॉन, इंटरफेरॉन होता क्या है? जब हमने ह्यूमन जैसे कि हेल्थ एंड डिजीज वाला चैप्टर ही किया था, ज्यादा डिटेल तो मैंने नहीं करवाई थी, बस थोड़ा सा बताया था। Interferon are synthesized in response of a virus. Virus के लिए इन, मतलब ये इनएक्टिव फॉर्म होती है, अगर पूछे इंटरफेरॉन के इनएक्टिव फॉर्म होती है, जो एंटीवायरल प्रोटीन होती है, प्रोटीन है ये, जो कि अगर वायरस हमारे अंदर चल जाता है उसको मतलब रोकने के लिए, उसको कंट्रोल करने के लिए हमारी बॉडी में होती है। तो किसके लिए है ये? वायरस के लिए, ठीक है। ये नेट हमें मिली हुई है भगवान से कि प्रॉब्लम ना हो हमारी बॉडी में। ह्यूमन इंसुलिन, इंसुलिन पता है क्या है? पेनक्रियास से सिक्रेट होता है, कंट्रोल करता है पेनक्रियास, और कमर्शियली प्रोड्यूस किया जाए ट्रांसजेनिक एकाइहोर्निया, एकाइटिया, इशिया कोलाई सब बोलते हैं इसको। सो, फिर आता है in recombinant DNA technology antibiotics, तो उसे हम क्या बोलते हैं? देखो ये रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी में सिलेक्टेबल यूज, सिलेक्टेबल देखो अब कंबाइन करना है, कुछ नया बनाना है तो सिलेक्ट तो करना पड़ेगा, कहाँ से करना है? Alternate genetic material outside the organism रहेगा, सिलेक्टेबल मार्कर टेक्नोलॉजी यूज की जाएगी, सिलेक्टिव आइडेंटिफाई किया जाएगा, फिर ट्रांसफॉर्म किया जाएगा, चेकआउट किया जाएगा। ऐसे ही नहीं कुछ भी कहीं को भी कुछ भी फॉर्म कर रहे हैं हम, सब कुछ मतलब अच्छे से सिंथेसिस करके चीजें कर रहे हैं। And selectable marker, right. Next is, next question आ जाता है हमारा, um, जो चीजें लिखी हुई हैं, venereal disease are can be spread by, ये बी एन सी आ जाएगा, trans injected person to infected person, मतलब, अ, मतलब दूसरे पर्सन इन्फेक्टेड, और मदर टू फेटस भी चली जाती हैं डिजीजेस। क्योंकि यहाँ पे लिखा है spread to blood transformation person infected mother to fetus, kissing is also transmitted by second, second में आ जाता है हब सिंपल सिफिलिस वगैरह। देखो क्वेश्चन है, colour blind female married with man with mother was also a colour blindness. Colour blindness वो नहीं कि बंदे को दिखाई नहीं देता, कलर ब्लाइंडनेस का मतलब होता है कि आ, कलर मतलब कलर में चेंज, ठीक है, वरना सिंपल ब्लाइंड पर्सन लिखा होता, कलर ब्लाइंडनेस, कलर का कोई आइडेंटिफिकेशन नहीं है। अ, तो इसमें आ जाएगा colour blindness, chance to a progeny. यहाँ पे ना थोड़ी स्पेलिंग ही मिस्टेक हो गई है इस पूरी पीडीएफ में थोड़ी थोड़ी, तो याद रखिएगा प्रोजेनी, राइट, कलर ब्लाइंडनेस, तो वो चांस रहेंगे हंड्रेड परसेंट, क्योंकि अगर फीम-, क्योंकि इसमें फीमेल कैरियर होता है, याद रखिएगा फीमेल कैरियर होता है, मेल को ट्रांसमिट होती है, पर फीमेल को मतलब कम होने के चांसेस होते हैं इसके, तो चांसेस हैं हंड्रेड परसेंट की होगा उनके बच्चों को। मैच द फॉलोइंग, देखो पिट्यूटरी ग्लैंड डायबिटीज से रिलेटेड है, diabetic insipidus, right. Thyroid gland related है ग्रेवियस डिजीज, एड्रिनल ग्लैंड है आपके एडिसन डिजीज, पैनक्रियाज आ गया डायबिटिक मेलिटस, ठीक है। तो ये सारे रिलेटेड हैं, तो यहाँ पे हमारा ऑप्शन बन जाता है B is the correct. First का थ्री मतलब पिट्यूटरी ग्लैंड डायबिटिक इंसिपिडस, फिर थायराइड ग्लैंड का ग्रेविस फर्स्ट ऑप्शन, तो ये करेक्ट बनता है। Next is wax gland present in ear canal is called. Wax gland जो होते हैं वो ईयर कैनाल उसको क्या बोलते हैं? तो वैक्स ग्लैंड, स्वीट ग्लैंड मतलब सेटिंग होती है, कॉपर ग्लैंड एंड ये मेल में होती हैं जो कि स्पर्म को रिलीज करने में मदद करते हैं। सेबेसियस ग्लैंड, अ, होते हैं वैक्स ग्लैंड, याद रखिएगा। ब्रेन, देखो एक आपसे कमेंट किया था, अ, किसी ने कि ब्रेन मेडुला ऑब्लोंगेटा नहीं आता, पोन आता है। तो आपका डाउट क्लियर करना चाहूँगी, जैसे respiratory centre three major component में डिवाइड है, ग्रुप्स में डिवाइड है, two in medulla, one in pons, ठीक है, वन पोन में होता है। तो two group medulla dorsal respiratory group होता है एंड वेंट्रल रेस्पिरेटरी ग्रुप में होता है, एंड पोन में made up of two area, इसमें सिर्फ, अ, मतलब सेंटर्स होते हैं, इसलिए इसको पोन को स्पेसिफिकली कंसीडर नहीं किया जाएगा, और इसलिए medulla oblongata, pons and medulla hind brain के दोनों मेडुला मतलब उन पार्ट्स में आता है, पर मेनली कंसीडर मेडुला एब्लोंगेटा में किया जाएगा क्योंकि यहाँ पे रेस्पिरेटरी सेंटर होता है, जबकि पोन्स में, अ, मतलब ग्रुप्स होते हैं, तो मेन कंट्रोल तो इसका मेडुला एब्लोंगेटा में भी में ही आता है, राइट। तो ये हाइपोथैलेमस टेम्परेचर को करता है, सेरिब्रम सबसे लार्जेस्ट पार्ट, एक होता है सेरिबैलम, एक होता है सेरिब्रम। सेरिब्रम सबसे ज्यादा अमाउंट में होता है हमारी ब्रेन के पार्ट में।
राइट। तो इस पॉइंट को आप अच्छे से कंसीडर कीजिएगा, चीज़ों को समझिएगा। ब्लड क्लॉटिंग में देखो विटामिन ई मदद कर, सॉरी विटामिन के मदद करता है ब्लड क्लॉटिंग में। ई स्टेरिलिटी के लिए होता है, सी, आ, मतलब स्कर्वी प्रॉब्लम होती है, गम में ब्लीडिंग वगैरह होती है। ए आईज से रिलेटेड प्रॉब्लम है। रेटिनोल इसका साइंटिफिक नेम। इसके साइंटिफिक नेम और बीमारियाँ बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत बार क्वेश्चन आते हैं। Next, best cholesterol, which of the following consider to be consider be a best cholesterol, किसको बेस्ट कोलेस्ट्रॉल कंसीडर किया जाता है? तो एच डी एल को बेस्ट कोलेस्ट्रॉल कंसीडर किया जाता है, हाई डेंसिटी, ठीक है, high density lipoprotein and V L D L very low density lipoprotein, I D L intermediate density lipoprotein and L D L low density lipoprotein. और इसमें हाई डेंसिटी लिपोप्रोटीन होती है, यानी गुड के अंदर आता है, सो एच डी एल, ठीक है। So next is which of the following viral man viral disease. तो डिजीजेस से भी आपको बताया गया था कि कितना इंपॉर्टेंट है डिजीजेस वाला सेक्शन, जो कि आपको सारी चीज़ें पता होनी चाहिए। तो bacterial dysentery, plague, cholera, typhoid, pneumonia, viral cold, mumps, measles, तो ये सारे पॉइंट्स हैं, चेकआउट कीजिएगा। तो अभी हमसे क्वेश्चन पूछा गया था तो हमारा क्वेश्चन राइट बन जाता है मम्प्स, राइट। तो ये आ गया। बाकी ये तीनों क्या है, बैक्टीरिया। ये sexual transmitted disease, syphilis and gonorrhoea. देखो जब भी आप कोई क्वेश्चन करते हो ना, तो क्वेश्चन का ये मकसद नहीं होना चाहिए बस क्वेश्चन की बात खत्म, आपको पूरा का पूरा आना चाहिए तभी यह बात बनेगी। Maximum volume of air contained in the lung by the full force inhalation. तो सबसे ज्यादा अमाउंट किसमें हो? देखो tidal volume 500, inspiratory 2.9 M L, expiratory मतलब कितना एक्सहेल कर सकते हैं 1.4, residual 1000, vital capacity, uh, 4 to 5 रहती है, total lung capacity, vital capacity and reserve volume दोनों आ जाते हैं, ये टोटल और ये भी। तो ये लास्ट दिन में करवाया था आपको ये कंसेप्ट। तो टोटल लंग कैपेसिटी, तो ये तो था हमारा बायोलॉजी सेक्शन। सिर्फ इसमें एक ही क्वेश्चन में था, वो एनाटॉमी वाले क्वेश्चन में डाउट, और किसी भी क्वेश्चन में कोई डाउट नहीं है। सो, इसके साथ आपकी ये क्लास फिनिश होती है, मतलब ये सेक्शन फिनिश होता है। मैंने पहले ही बोला है, अगर आप कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो प्रीवियस ईयर पेपर को एटलीस्ट 2 से 3 बार आप जरूर सॉल्व आउट कीजिएगा। मतलब अगर आपके पास नोटबुक है तो उसमें सॉल्व कीजिए, अ, और, अ, उसमें देखिए कि आपका कितना स्कोर बनता है। अगर आपको अभी आपको लग रहा है कमी है तो अभी आप प्रीवियस ईयर पेपर उठाइए, पेंसिल से टिक कर ल-, लगाइएगा और फिर मार्क्स जोड़ना, ऑनेस्ट आंसर। देखो तैयारी कर रहे हो ना तो कभी भी अपने साथ वो नहीं करना कि बस याद हो गया कर रही हूँ मैं तैयारी। धोखा खुद को नहीं देना, दूसरों को दे सकते, खुद को धोखा नहीं देना। तो चीज़ों को समझना है, करना है। बाकी ऐसे ही जो बाकी वैसे तो काफ़ी वीडियोस अपलोड हो चुकी हैं, कुछ जो नहीं हुई हैं उसके लिए जल्दी ही आपको वीडियोस अपलोड हो जाएंगी, तो वहाँ से चेक पढ़िएगा। और बाकी कमीशन और HP TET हर सब्जेक्ट के हमारे पास अवेलेबल हैं, तो आने वाले टाइम में हम और भी कोर्स स्टार्ट करने वाले हैं। तो जिसको भी जो भी डाउट होगा तो आप कमेंट सेक्शन में बता दीजिएगा, पूछ लीजिएगा और चीज़ें आप अच्छे से कीजिएगा, राइट। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट में, तब तक आप अपना ख्याल रखिएगा, राइट। चलिए फिर मिलते हैं।